नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। अक्सर मुझसे मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के एस्पिरेंट्स पूछते हैं कि सर हमारी जॉब में और जो आजकल जो कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स चल रहे हैं, फोर्टिस हो गया, अपोलो हो गया, एस्कॉर्ट्स हो गया, मेदांता हो गया, उनके नर्सेज में और हमारे प्रोफाइल में क्या डिफरेंस होगा। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, आज मैं बात करूंगा एक मिलिट्री nurse में और एक सिविलियन किसी भी अच्छे कॉर्पोरेट हॉस्पिटल की जो nurse हैं उसमें क्या बेसिक डिफरेंस होता है, यानी कि MNS nurse versus a civilian nurse या civil nurse. Trishul defence academy आपके लिए ये ला रहा है डिफरेंस, और वीडियो खत्म होने के बाद चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए, मिलिट्री nurse बनने के लिए आमतौर पे टेन प्लस टू के बाद जो एज चाहिए वो चाहिए सत्रह से चौबीस साल, seven to seventeen to twenty four years, ये वो एज है जब आप इजीली मिलिट्री nurse बन सकते हैं। और मिलिट्री nurse ऐसे नहीं कि सत्रह से चौबीस हैं तो जी mns का फॉर्म भर दें, नहीं, सत्रह से चौबीस हैं, mns के सिलेक्शन प्रोसीजर के बाद आपको बीएससी नर्सिंग छह कॉलेजेस में से एक में से करनी है। कौन कौन से छह colleges? Armed forces medical college, command hospital Bangalore, command hospital Kolkata, command hospital Lucknow, INHS Ashwini and research and referral new Delhi. यानी कि इन छह हॉस्पिटल्स में से एक हॉस्पिटल में आपको अपना सिलेक्शन अश्योर करना होगा। वहां से जब आप निकलेंगे बीएससी नर्सिंग करने के बाद तो आप एक मिलिट्री nurse कहलाएंगी। वहीं civil nurse है तो भाई कहीं से भी डिप्लोमा कर लो, कहीं से भी बीएससी नर्सिंग, एमएससी नर्सिंग कहीं से भी कर लो। आजकल कुछ कुछ हॉस्पिटल्स डिप्लोमा के बेसिस पे भी नर्सिंग की जॉब ऑफर कर रहे हैं और कोई भी उम्र पे कर रहे हैं, चालीस साल, बयालीस साल, छत्तीस साल, अड़तीस साल। So there is no age bar, कोई एज बार नहीं है कि इस एज में ही आपको सिविल में नौकरी मिलेगी। आपके पास अगर डिग्री है, जॉब की वैकेंसी है तो इजीली आप ऑप्ट कर सकते हो। चलो अब बात करना है रिक्रूटमेंट के बारे में कि एक mns कैसे सिलेक्ट होती है। फौज की मिलिट्री nurse को पहले भैया नीट का एग्जाम देना पड़ेगा, नीट में अच्छा स्कोर लाना होगा, उस स्कोर के बेसिस पे उसका फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा, फिर स्टेज टू पे उसको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के साथ साथ उसको आ, पूरा का पूरा पर्सनल इंटरव्यू देना होगा, इस बीच में साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट देना होगा, फिर मेडिकल होगा, फिर मेरिट बनेगी। यानी कि तीन स्टेज प्रोसेस है। पहले स्टेज में नीट के बेसिस पे फॉर्म शॉर्टलिस्ट हुआ, दूसरे स्टेज पे computer based test, personal interview, PAT हुआ, तीसरे स्टेज पे मेरिट बनी। वहीं एक civil nurse को नीट एग्जामिनेशन से कोई मतलब नहीं, हॉस्पिटल में वैकेंसी है, आप डिग्री लेके गए, एक पर्सनल राउंड ऑफ इंटरव्यू है, किस कहीं कहीं एक एंट्रेंस टेस्ट भी हो जाता है और आपको वो डायरेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। यानी कि नीट की प्रक्रिया से आपको बाईपास मिल जाता है, आपको नहीं गुजरना पड़ता। वहीं mns को नीट का एग्जाम तो भैया देना ही देना है। Number of vacancies military nursing services में 220 वैकेंसीज हैं भैया, ये पिछले 5 सालों से 220 वैकेंसीज हैं। 10% एनसीसी के लिए और 10% जो रिजर्वेशन है वो एससी एसटी के लिए है मिलिट्री नर्सिंग में। सिविल में ऐसा कोई नहीं है कि रिजर्वेशन होगा या कोई वैकेंसीज, जैसे जैसे वैकेंसी ओपन होती है वैसे वैसे वो नए नर्सेस को लेते रहते हैं। डिफरेंट कॉलेजेस हैं जो बीएससी नर्सिंग करा रहे हैं, तो कोई वैकेंसीज नहीं निर्धारित है। हम्म, नेचर ऑफ जॉब भैया मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज में बॉन्ड पे लिखा रहता है कि जब जहां जरूरत होगी हम तुम्हें ट्रांसफर करेंगे। पर सिविल में हॉस्पिटल में ऐसा नहीं है कि आपको वो ट्रांसफरेबल जॉब है, आपको वो शिफ्ट दे देंगे। हाँ, ज्यादा से ज्यादा शिफ्ट आपकी इधर से उधर हो सकती है, सुबह के बजाय दोपहर हो सकती है, दोपहर के बजाय रात हो सकती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप सिविलियन nurse हैं तो आपकी नेचर ऑफ जॉब ट्रांसफरेबल होगी। Job tenure, military nursing services का जॉब टेन्योर 10 साल का है। फ्रॉम the day आपने बीएससी नर्सिंग कर ली उस दिन से 10 साल का आपका जॉब टेन्योर होगा mns में। वहीं civil nurse में कोई जॉब टेन्योर नहीं है, आप मेहनत करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो और अगर आप काम नहीं करोगे तो आपको निकाला मिल जाएगा। It's a private job. आज भी सरकारी जॉब के लिए इसीलिए पागलपन है, लोग इसीलिए सरकारी जॉब के पीछे बिल्कुल हाथ धो के पड़े रहते हैं, because government job is a government job, there is a job security. Military nursing services में जॉब सिक्योरिटी है, कम से कम 10 साल तो है ही यार। पर 10 साल इसलिए बार बार बोल रहा हूं क्योंकि शॉर्ट सर्विस कमीशन है। सिविल नर्सेज के लिए ऐसा कोई भी सिस्टम नहीं है। चलो, कॉस्ट ऑफ एजुकेशन, भैया बहुत जरूरी बात। आप बीएससी नर्सिंग करने जाओगे, सिविल हो तो आपके माँ बाप पैसा देंगे, अच्छा खासा पैसा देंगे। मिलिट्री nurse में आप फौज की मेहमान हो, 4 साल तक Indian army will bear your cost of education. जी हाँ, इंडियन आर्मी आपकी mns की ट्रेनिंग बेयर करेगा। आपके लिए एज अ कैंडिडेट ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। वहीं civil nurse के लिए candidate has to bear the cost of education.
चलो भाई, ट्रेनिंग की बात करें तो ट्रेनिंग mns को मिलिट्री ट्रेनिंग भी मिल रही है, नर्सिंग की तो पूरी की पूरी ट्रेनिंग मिल रही है, नर्सिंग ट्रेनिंग के साथ साथ मिलिट्री ट्रेनिंग भी मिल रही है। वहीं जो civil nurse है उसको सिर्फ बेसिक नर्सिंग ट्रेनिंग मिल रही है, उसको वेपन, मिलिट्री ड्रिल और फिजिकल फिटनेस पे बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा। अक्सर आप कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स में देख लीजिए, एक हैपट नर्सेज भी दिखती हैं, बट मिलिट्री nurse में डिसिप्लिन रहता है, मिलिट्री nurse में मिलिट्री ड्रिल्स रहते हैं, वो स्पोर्ट्स वोर्ट्स भी खेलती हैं, so they understand the importance of physical. जी हाँ, फिजिकल फिटनेस की इंपॉर्टेंस वो समझते हैं। वहीं सिविल नर्सेस, मैं कोई क्रिटिक्स नहीं दे रहा, कोई कमेंट नहीं कह दे रहा, आप, अ, माफी चाहूंगा अगर आप मुझे गलत लें तो। मेरा बेसिक मतलब ये है कि भाई सिविलियंस नर्सेज की वो आठ आठ दस दस घंटे की शिफ्ट के बाद आप क्या कर रहे हो क्या नहीं, ये आपका पर्सनल अप्रोच है। बट मिलिट्री nurse आठ आठ दस दस घंटे की शिफ्ट के बाद वो कंपलसरी स्पोर्ट्स खेलना ही करना है, कंपलसरी मिलिट्री की ड्रिल्स करनी करनी है, पीटी करनी ही करनी है। चलो पेशेंट टाइप, मिलिट्री nurse जैसे कि शब्द है मिलिट्री, तो वो भाई सोल्जर्स से डील करेगी, ऑफिसर्स से डील करेगी, उनके परिवारों से डील करेगी। सिविलियन nurse अस्पताल में जो आ जाए उसको डील करना है। मंत्री जी आ गए मंत्री, पुलिस के लोग आ गए पुलिस, अर्ध सेना के लोग आ गए अर्ध सेना, सिविलियन आ गया सिविलियन। तो भाई ये तो मनी बात है। प्रमोशंस, हाँ भाई मिलिट्री nurse में जब आप चार साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करोगे, कंप्लीट करने के बाद पहली Rank जो मिलती है वो लेफ्टिनेंट की मिलती है। लेफ्टिनेंट के बाद Promotion होगा कैप्टन, कैप्टन के बाद मेजर, मेजर के बाद लेफ्टिनेंट कर्नल, लेफ्टिनेंट कर्नल के बाद कर्नल भी होता है, लेकिन आमतौर पे मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज में जो करियर है वो दस साल का है, तो वो शॉर्ट सर्विस कमीशन है। वो क्या है? शॉर्ट सर्विस कमीशन है, सेलेक्टेड सर्विस पीरियड के लिए है। वहीं जो सिविलियन है, सिविलियन nurse है, सिविलियन nurse के लिए Promotion जो है वो साल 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 होता रहता है और ज्यादा से ज्यादा वो हेड nurse बनती हैं, इसके ऊपर वो नहीं जाती। हेड nurse के ऊपर वहां प्रोफाइल्स खत्म हो जाते हैं, कोई रैंकिंग सिस्टम नहीं है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं यार, प्राइवेट हॉस्पिटल्स का कोई रैंकिंग सिस्टम थोड़ी ना होगा। चलो भाई हॉस्पिटल्स, मिलिट्री नर्सेज जो हैं वो बेस हॉस्पिटल में जा सकती हैं, मिलिट्री हॉस्पिटल में जा सकती हैं, कमांड हॉस्पिटल में जा सकती हैं, फील्ड हॉस्पिटल में जा सकती हैं, मिलिट्री हॉस्पिटल्स में जा सकती हैं, मतलब सारे हॉस्पिटल्स में वो जा सकती हैं, कहीं पे भी जहां जरूरत है। वहीं civil nurse सिविल के अस्पतालों में होंगी, ज्यादा से ज्यादा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चली जाएंगी। भाई बीएससी नर्सिंग की है, किसी सरकारी अस्पताल के तहत वैकेंसी आई, वो उसको ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन मिलिट्री हॉस्पिटल्स में कोई civil nurse नहीं आती है। अब Salary कहीं ना कहीं पैसा इज अ मोटिवेशन भाई, मनी इज अ मोटिवेशन, और जानना जरूरी है। आज की तारीख में मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज को ऑफिसर्स का दर्जा दिया है, यानी कि जो ऑफिसर की इंडियन आर्मी में Salary होगी एक लेफ्टिनेंट की, वो ही मिलिट्री nurse की स्टार्टिंग Salary है, और स्टार्टिंग Salary एक लाख बीस हजार रुपए है भैया।
कैंटीन की सुविधा, ऑफिसर्स मेस, मेडिकल फैसिलिटी, ये सारी सुविधाएं जो आर्मी के अफसर को मिल रही हैं वो ही आर्मी मिलिट्री nurse को दे रही है। और क्यों ना दे भाई, जान है तो जहान है। आज जान बचा कौन रहा है आर्मी में? फौजी डॉक्टर्स, फौजी नर्सेस। आप क्या होगे? आप जाके मिलिट्री nurse क्या है? मिलिट्री nurse एक फौजी nurse है। Civil nurse में भी ऐसा नहीं है कि पैसा बहुत कम है, civil nurse में भी तीस चालीस हजार रुपए एक रेंज तो है ही है ही जो एक nurse को मिल रहा है। प्लस क्योंकि आप मेडिक-, मेडिकल लाइन में हो तो मेडिकल फैसिलिटी भी आपको मिल रही है। हाँ भाई, तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, मिलिट्री nurse अपने आप में एक रिस्पेक्टफुल जॉब है यार। एक ऐसी जॉब है जहां पे आपको इज्जत से देखेंगे, आपको फौज आपकी कॉस्ट ऑफ एजुकेशन बेयर करेगा, फौज आपको एक, एक ट्वेल्थ पास लड़की से एक अफसर बनाएगा। और उसके लिए आपको mns का फॉर्म भरना होगा, उसके लिए आपको mns की तैयारी करनी होगी। आज से एक साल पहले इन दो लड़कियों ने, महक और अंशु सिंह ने भी ट्वेल्थ पास करके Trishul Defence Academy ज्वाइन किया था और आज मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज पूरे भारत में 220 में से पिछले साल ये दो कैंडिडेट्स हैं जो सिलेक्टेड हैं। एस्पिरेंट्स, आज त्रिशूल के परिवार में आप जैसी लड़कियों को गाइड करने के लिए ब्रिगेडियर अमर नारायण सर हैं, कर्नल पंकज मेहरोत्रा सर हैं, कर्नल ए एस रावत सर हैं, कैप्टन एस के सर हैं, ग्रुप कैप्टन ए के मैनी सर हैं। ये वो लोग हैं जिनका एम है कि यार मिलिट्री nurse में बंदियां ज्वाइन करें, military nurse as a career वो चूज करें। और Trishul Defence Academy आपको ये प्लेटफॉर्म देता है डिजिटली तैयारी करने का। जी हाँ, Trishul Defence Academy का ऐप डाउनलोड कर लें और ऐप डाउनलोड करने के बाद आप ज्योति बैच से जुड़ जाएं। ये ज्योति बैच mns 2024 की तैयारी करा रहा है, 2025 के लिए संजीवनी बैच है, लेकिन ज्योति बैच इतना सक्षम है उन एस्पिरेंट्स के लिए जो ऑलरेडी नीट की तैयारी कर चुके हैं और mns को एज अ करियर देख रहे हैं। मेरा आग्रह रहेगा कि Trishul Defence Academy का ऐप डाउनलोड करें, गूगल एंड्रॉयड स्टोर से Trishul Defence Academy टाइप कर दें एंड एप्पल आईओएस स्टोर पे Trishul Defence Academy टाइप कर दें और ज्योति बैच से जुड़ें। बैच जुड़ने से पहले आप हमारे टीचर्स के वीडियोस देख सकते हो, आप कैसे इंटरव्यू होता है वो देख सकते हो, साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट है क्या देख सकते हो, स्टडी मटेरियल है वो देख सकते हो और उसके बाद ही बैच से जुड़ें। आशा करता हूं कि आपको मिलिट्री nurse वर्सेस जो civil nurse है वो समझ आ गया हो। फिर भी अगर किसी प्रकार का कोई डाउट है तो भाई कमेंट करके जरूर बताना और Trishul Defence Academy का ब्लॉग जरूर पढ़ना जिसमें हमने military nurses versus civil nurses के बारे में बात की है। बने, बने रहिएगा Trishul Defence Academy के साथ। जय हिंद, नमस्कार।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।